नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज का हमारा विषय है कि जैसे हमने अगर कोई न्यूज़ वेबसाइट अपना बनवा लिया है या तैयार कर रखे हैं या करवाने वाले हैं, तो उस कंडीशन में हमारी वेबसाइट में क्या क्या फंक्शंस ज़रूरी हैं। देखिए, वेबसाइट्स बना लेना एक सिंपल प्रोसेस है, लेकिन उसको ध्यान से ये समझना भी कि क्या क्या ज़रूरी फंक्शन है जो हमारी वेबसाइट में होना चाहिए। जैसे आजकल एक छोटा सा एग्जांपल हम दें, अभी नया जो हमने एक फंक्शन आजकल हम देख रहे हैं कि जैसे मेंबर्स जो आपके बन रहे हैं नए नए, जो न्यूज़ रिपोर्टर आपसे जुड़ते हैं, तो वेबसाइट में ऑटोमेटिकली ही एक आईडी कार्ड जनरेट हो जाता है। उसमें क्या होता है कि सामने वाले व्यक्ति ने अपना सदस्यता फॉर्म भरा, हमारा काम होता है एडमिन पैनल से उनके डिटेल को देखना, हमने उनके डिटेल को वेरीफाई कर दिया और उस व्यक्ति का आईडी कार्ड ऑटोमेटिकली तैयार हो गया। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल हमने दिया। इसी तरह से दोस्तों कई तरह के फंक्शन ऐसे हैं जो वेबसाइट में कंपलसरी है। फॉर एग्जांपल कि भाई हम अपने सदस्यों को जो आईडी पासवर्ड दे रहे हैं, अगर सदस्य हमारा आईडी कार्ड पर कहना चाहिए कि जो उनका आईडी पासवर्ड है उसको लॉगिन करके अगर वो कोई खबर अपलोड करते हैं तो खबर के साथ उनका नाम और उनका फोटो वगैरह पूरा डिटेल उनका आ जाना चाहिए। एक जनरल एग्जाम्पल। प्लस उसमें हमारे पास ऑप्शन होना चाहिए कि भाई हमारी खबरें कितनी देखी जा रही हैं, गूगल एनालिटिक की रिपोर्ट क्या है। कई बार जैसे जो हम गवर्नमेंट के ऐड लेते हैं जनसंपर्क विभाग से, तो उसमें हमें ये दिखाना होता है कि एक्चुअल हमारी वेबसाइट पर मंथली का इतना व्यूअर्स आ रहे हैं, और हमें भी ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि नंबर ऑफ व्यूअर्स कितने आ रहे हैं, हमने पिछले महीने कितना काम किया, इस महीने हमें और थोड़ा ऊपर जाना चाहिए। तो ये पूरा हमें सिनेरियो मिल जाता है कि भाई क्या हमारी रिपोर्ट चल रही है। इसी तरह से गूगल एडसेंस लगाना, ये सारे फंक्शन को हम प्रैक्टिकल इस वीडियो में समझने वाले हैं। तो आइए इस वीडियो को पूरा प्रैक्टिकल हम आपको समझा रहे हैं कि कौन कौन से फंक्शंस जब भी आप वेबसाइट बनवाएं तो अपने डेवलपर से संपर्क करके उसमें जरूर लगवाएं। आइए वीडियो देखते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि हमें इस वीडियो में समझना था कि एक वेबसाइट में क्या क्या ज़रूरी फंक्शंस होने चाहिए, तो सबसे पहले एक एग्जांपल के तौर पे एक वेबसाइट हमने ओपन किया है। इसमें आप सबसे पहले देख रहे हैं, जैसे ही हमने ओपन किया यहाँ एक ऑप्शन आ गया कि लेटेस्ट ब्रेकिंग के लिए नोटिफिकेशन के लिए सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों इससे क्या होगा कि अगर हम इसको अलाउ कर देते हैं तो जब भी एडमिन इस वेबसाइट पर खबर लगाएंगे हमें नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा इसी सिस्टम पर यहाँ से। तो इससे क्या होगा कि किसी यूजर के द्वारा कभी ना कभी उस नोटिफिकेशन पर क्लिक किया जाएगा और वो उस खबर को पढ़ सकते हैं। दूसरा हमारा एक फंक्शन हुआ, जैसे अगर हमें लगता है कि हम किसी मल्टीपल टारगेटेड ऑडियंस को टारगेट करते हैं तो हम यहाँ पर एक ट्रांसलेटर भी लगा सकते हैं। इसी तरह से इसमें सोशल मीडिया के लिंक्स भी होना चाहिए। अगर हम कोई अपना प्रमोशनल मैसेज देना चाहते हैं तो वो भी इसमें लगा सकते हैं। एक इम्पोर्टेंट पॉइंट आप समझिए, जो हमारे YouTube channel में जितने वीडियोस हैं वो एक फंक्शन के थ्रू ऑटोमेटिकली ही हमारे वेबसाइट पर डिस्प्ले होने लगते हैं। यानी कि हमें हर वीडियो को लगाना नहीं होता है, बल्कि साथ ही साथ इसमें सब्सक्राइब टू my channel ये इस तरह के कुछ आइकॉन्स लग जाएंगे। इनसे क्या होगा कि कोई भी व्यक्ति यहीं से क्लिक करके अपना YouTube channel पर जाके सब्सक्राइब कर पाएंगे। ये सभी वीडियो ऑटोमेटिकली ही YouTube से इस वेबसाइट पर आ रहे हैं। साथ ही साथ ये नीचे आप देख रहे हैं दोस्तों ब्रेकिंग न्यूज़ की लाइन, तो ये क्या होगा कि कभी कभी हमारे पास कोई खबर आ गई और खबर का हमारे पास बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं है तो हम एक ब्रेकिंग लाइन उसकी चला सकते हैं। ये कुछ ज़रूरी जनरल फंक्शन हो गए। इसके अलावा हमारी वेबसाइट में आप इस तरह का वेदर का सिस्टम, क्रिकेट स्कोर, राशिफल, ये कुछ कॉमन ऑप्शंस हैं, ये आप अपनी वेबसाइट में ले सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसमें अगर कोई व्यक्ति खबर को सर्च करना चाहता है तो खबर की सर्चिंग का भी एक ऑप्शन है। एक विशेष टॉपिक पर बात करते हैं, जब हम खबर को लगाते हैं तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इस खबर के साथ में ये आपने टाइटल लगाया, खबर लगाया, उसका इमेज लगा दिया। साथ ही साथ आप नीचे देखिए यहाँ एक फंक्शन दिया हुआ है योस्ट SEO, इसमें कुछ डिटेल आप जरूर भरिए। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपकी जो वेबसाइट है उसका टाइटल, उसका स्लैश मतलब किस URL से इसको सर्च होना है, प्लस उस खबर के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन। देखिए गूगल जब हमारी वेबसाइट से खबरों को रीड करता है, यानी कि कोई व्यक्ति ने सर्च किया, हमारी वेबसाइट तभी सर्च में आएगी जब हमारी वेबसाइट पर यहाँ कुछ कंटेंट होगा। ये बहुत ही कंपलसरी पॉइंट है दोस्तों, इसको अपने डेवलपर से ज़रूर आपको डिस्कस करना है। साथ में आप फीचर्ड इमेज भी ज़रूर लगाइए खबर के साथ में। अभी एक नया फंक्शन इसमें आप देखोगे, जैसे आजकल एक कॉन्सेप्ट आ गया है कि इसमें क्या हुआ कि अगर जो हमारे संस्था से जुड़ने वाले कोई व्यक्ति हैं, यानी कि कोई व्यक्ति अगर हमारी संस्था से जुड़ना चाहता है तो उनको एक अलग से फॉर्म दिया गया है। इस फॉर्म से क्या होगा कि कोई भी पत्रकार, रिपोर्टर, कोई व्यक्ति जो हमारी संस्था से जुड़ना चाहता है वो अपनी डिटेल यहाँ ऑनलाइन फिल करेंगे और हम उस डिटेल को अपने लॉगिन आईडी पासवर्ड से, एडमिन पैनल से उसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद वो व्यक्ति खुद से अपना आईडी कार्ड यहाँ डाउनलोड कर लेंगे। ये कुछ गूगल ऐड आ रहे हैं बीच में, तो गूगल एडसेंस का भी आपको कॉन्सेप्ट रखना है इसमें, साथ ही साथ गूगल एनालिटिक भी रखना है। ये जो कॉन्सेप्ट हम बात कर रहे थे कि कोई व्यक्ति अपना आईडी कार्ड डाउनलोड कर सके, तो ये कुछ एक लॉजिक है। इससे क्या होगा कि आपकी टीम डायनेमिक तरीके से जुड़ जाएगी हमारी वेबसाइट पर। साथ ही साथ गूगल एडसेंस का कॉन्सेप्ट, अगर आप पेमेंट गेटवे लगवाना चाहते हैं तो पेमेंट गेटवे रख सकते हैं। Visit काउंटर्स के कुछ ऑप्शन हैं, प्लस कोई व्यक्ति अगर हमें संपर्क करना चाहता है, कोई व्यक्ति हमें खबरें भेजना चाहता है तो उसके लिए हम जैसे कहना चाहिए कि सेंड your news, यानी कि सामने वाला यूजर खुद से ही हमें अपनी खबरें भेज सके। साथ में कोई व्यक्ति अगर हमसे जुड़ना चाहता है तो उसके लिए रिपोर्टर्स ज्वाइनिंग फॉर्म, इस तरह के कुछ ऑप्शंस ऐसे हैं जो कॉमनली हमारी वेबसाइट्स में होने चाहिए।
साथ ही साथ कुछ नए ऑप्शंस हैं, जैसे कि सब्सक्राइब का हमने एक बटन ले लिया, नोटिफिकेशन तो हम समझा चुके हैं, प्लस आपके सोशल मीडिया के लिंक्स हैं। सोशल मीडिया के पेजेस का भी एक विजेट लग जाता है। इससे क्या होता है कि आपके फेसबुक की जितनी भी पोस्ट है वो ऑटोमेटिकली हमारे वेबसाइट पर लगती रहेगी। इसी तरह का ट्विटर का भी लग जाता है। तो फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम सभी के ऑप्शंस हम अपनी वेबसाइट पर डायनेमिक तरीके से लगा सकते हैं। प्लस हमारी जो सोशल मीडिया की लिंक है। इसके साथ एक ज़रूरी बात सुनिएगा, हमेशा अपनी वेबसाइट में terms and condition, privacy policy, disclaimer जैसे पेज जरूर रखिए। ये आपकी वेबसाइट को रैंक में भी इनडायरेक्टली फ़ायदा देते हैं। साथ में कल के दिन अगर आप कोई मोबाइल एप्लीकेशंस बनाते हैं तो उसमें भी ये बहुत ज़रूरी फंक्शंस हैं। साथ में जैसे अभी हमने आपको बताया सेंड your news, इससे क्या होगा कि कोई भी व्यक्ति हमें इस फॉर्म को फिल करके अपनी खबर पब्लिकली भेज सकता है। अगर हमें लगता है खबर अच्छी है तो हम उसको रीड करके वेबसाइट पर लगा सकते हैं, अदरवाइज उसको डिलीट कर सकते हैं। इसी तरह से रिपोर्टर ज्वाइनिंग फॉर्म, यानी कि कोई व्यक्ति अगर हमें ज्वाइन करना चाहता है तो वो यहाँ फिल कर सकते हैं और हम उसके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेंगे तो उनका आईडी कार्ड भी ऑनलाइन ही जनरेट हो जाएगा। ये रिपोर्टर का जैसे खबर भेजने वाला ऑप्शन है, प्लस जो शेयर करने के लिए है वो तो आप समझते ही हैं, प्लस अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल। तो ये कुछ ऐसे ज़रूरी फंक्शंस थे दोस्तों जो हमने इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश करी है। इसमें आप जैसे डेट एंड टाइम हुआ, ये अगर कोई व्यक्ति अदर लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन, नोटिफिकेशन यहाँ से भी आ जाएगा, प्लस आपने कोविड की कुछ डिटेल दिखाना चाहते हैं तो ये कई ऐसे फंक्शंस हैं जो हमें ज़रूर रखना चाहिए। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट फंक्शन यहाँ नज़र आ रहा है, ये जो इमेज आप देख रहे हैं ब्रेकिंग न्यूज़, इस खबर पर भी है, इस खबर पर भी है, कई सारी खबरों पर। क्या होता है कई बार जैसे यूजर अगर वेबसाइट में खबर के साथ कोई फीचर्ड इमेज ना लगाए तो बाय डिफ़ॉल्ट ये इमेज आ जाएगी, तो इसमें एक डिफ़ॉल्ट इमेज लग जाता है। इसके अलावा आप एक फंक्शन और समझिए कि जो आपके रिपोर्टर हैं, अगर रिपोर्टर कोई खबर लगाते हैं तो खबर के साथ में रिपोर्टर का नाम और उसका फोटो भी आ जाता है। ये भी कुछ फंक्शंस हैं जो आप अपने टीम से डिस्कस करके ऐसा ऑप्शंस लगवा सकते हैं। तो ये कुछ फंक्शंस थे दोस्तों, इनको आप यहाँ पर इस्तेमाल करिए और आप अपनी वेबसाइट को बहुत अच्छे से रैंक करा सकते हैं। जो इसमें ज़रूरी पॉइंट था वो ये था कि खबर के साथ में टाइटल, डिस्क्रिप्शन, मेटा टैग ये ज़रूर लगाइए, इनसे ही वेबसाइट आपकी Top पर आएगी।
तो दोस्तों जैसा कि आपने वीडियो में देखा है कि करीब करीब 20-22 फंक्शंस ऐसे हैं जो कि वेबसाइट्स में होना कंपलसरी है। तो ये सभी ऑप्शंस आप अपनी वेबसाइट्स में भी लगाएं, इससे आपको कहीं ना कहीं प्रमोशन में भी हेल्प मिलेगी। साथ ही साथ जो SEO वाला कॉन्सेप्ट उसमें समझाया गया था कि जो कीवर्ड्स आपको रखने हैं, किस तरह का टैग लाइन रखनी है, डिस्क्रिप्शन भी रखनी है और उनको उतना लिमिटेड शब्दों में भी रखना है। ये कुछ ऐसे जरूरी टॉपिक्स हैं दोस्तों जो हर वेबसाइट्स में होना कंपलसरी है। तो अपने डेवलपर से इन टॉपिक्स पर जरूर चर्चा करें और ये टॉपिक्स भी अपने डेवलपर से बिल्कुल पहले आप बात कर सकते हैं कि भाई हम ये टॉपिक्स चाहते हैं। टॉपिक्स तो कई होते हैं लेकिन जो लिमिटेड हैं और जो ज़रूरी हैं वो हमने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। तो इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।